नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास lava z3 है या टू है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप data limit की सेटिंग कैसे कर सकते हैं और data usage की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। Data limit and warning set करने के लिए आप चले जाएंगे यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद मोबाइल नेटवर्क है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको data warning and limit का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। अब ये वाला ऑप्शन हाईलाइट तभी होगा जब आपका मोबाइल डेटा ऑन रहेगा, ये ऑन रहना चाहिए, तब आपको यहाँ पे data warning and limit पे क्लिक करना है। data warning आपका ऑन है, data warning कितने जीबी पे चाहिए वो जीबी या फिर एमबी आप यहाँ पे लिख देंगे। तो यहाँ पे मैं 500 एमबी कर देती हूँ और सेट पे क्लिक कर देती हूँ। सेट data limit ओके। और data limit आपको कितना रखना है, आपने कितना रिचार्ज किया है उसके अकॉर्डिंग आप रख लेंगे। यहाँ पे चार जी बी या कितना, और ये आपका मंथली सेलेक्ट हो, सेट होता है, ठीक है। आ, आपका वो डेली का नहीं होता है। बाकी यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी जो डेट है वो डेट सेलेक्ट हो जाएगी और आज से आपको स्टार्ट करना है या कल से, वो आप सेट कर लेंगे और सेट पे क्लिक कर देंगे ताकि ये हर महीने आपका एक्टिवेट हो जाता हो होता रहे, आपको हर महीने बार बार सेट करने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। तो इतनी सेटिंग आप कर लेंगे data limit की। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।